हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी, स्वागत करते हैं आप सभी का yuvashakti GK quiz में। तो फ्रेंड आज जो है कि बिहार D.El.Ed entrance exam 2024 के लिए आ, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हुए हैं, जिसमें कि आपका रिजनिंग का और उसके बाद जो है कि मैथमेटिक्स का पोर्शन रहने वाला है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोनों टॉपिक, तो कंप्लीट ज़रूर सॉल्व कीजिएगा आप सभी आज की इस प्रैक्टिस सेट को। और लास्ट में अपना स्कोर भी बताइए कितने स्कोर कर पा रहे हैं आप सभी। और जितने भी क्वेश्चन बताएंगे करीब करीब आप सभी नोट करने का कोशिश कीजिएगा। जो आंसर पता होगा उसे नोट नहीं करना है, ठीक है। जिसका आंसर पता नहीं होगा, जो नहीं बनता है उसे नोट कीजिएगा आप सभी, और लास्ट में उसको रिवाइज करते रहिएगा आप सभी। तो इतना सा काम जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लासेस को। हम सभी फ्रेंड क्लास को लाइक करके आप सभी शेयर अपने दोस्तों में ज़रूर कर दीजिएगा।
और देखिए एप्लीकेशन पे अभी बिहार D.El.Ed के लिए क्लासेस चल रहे हैं, क्लासेस आपको दिया जा रहा है, तो जो ज्वाइन नहीं किए जाके ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। बिल्कुल मिनिमम फी में कंप्लीट आपको तैयारी करवाया जा रहा है। आइए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए आज का। देखिए क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित विकल्पों में से दिए गए चार परिवर्तनों में से कौन सा समीकरण सही करेगा। देख लीजिए यहाँ क्या दिया हुआ है, तीस गुना तीन माइनस तीन बराबर तेरह, यानी कि हमको तेरह पुराना है। अगर इस प्रकार का देखेंगे हम सभी, सबसे पहले क्या होता है, ब्रैकेट का काम, उसके बाद भाग, तब गुना, इस प्रकार से होता है। तो सबसे पहले हम गुना का काम करेंगे, तो तीन गुना अगर तीस करते तो नब्बे हो जाता है, नब्बे में तीन माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, सतासी हो जाएगा, जो कि हमें तेरह पुराना है। तो ये समीकरण कौन सा फॉलो करने वाला है। हालांकि इस प्रकार का सवाल में क्या होता है, टाइम थोड़ा ज्यादा लगता है, चारों ऑप्शन इसमें चेक करना पड़ता है। हालांकि कोई बात नहीं है, प्रैक्टिस अगर करते रहिएगा तो ये सवाल आप देखते ही बना लीजिएगा। तो प्रैक्टिस काफी जरूरी होता है एग्जाम को निकालने के लिए फ्रेंड। तो सबसे पहला ऑप्शन हम सभी चेक करके देखते हैं। सबसे पहला ऑप्शन चेक करके देख लेते हैं क्या है। तो पहला ऑप्शन में क्या कहा गया है, गुना को माइनस से परस्पर बदलने पर तेरह आएगा या नहीं आएगा। तो तीस था, ठीक है, उसके बाद तीन था, उसके बाद फिर तीन है और बराबर तेरह दिया हुआ है। तो गुना को क्या बोला गया है, माइनस में बदलने के लिए। जो यहाँ गुना देख रहे हैं यहाँ पे आ जाएगा गुना, और ये माइनस उठ के कहाँ चल जाएगा, यहाँ पे। तो यानी माइनस यहाँ आ जाएगा और गुना यहाँ आ जाएगा। तो देख लीजिए, अगर सबसे पहले हम गुना का काम करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन तिया नौ और तीस माइनस नौ करेंगे तो क्या आ जाएगा, इक्कीस आ जाएगा। तो ये ऑप्शन क्या है, गलत है। ऑप्शन नंबर बी को चेक कर लेते हैं। अब क्या था, तीस था, उसके बाद तीन था, फिर तीन था और बराबर क्या था, तेरह था, ठीक है। तो यहाँ क्या कहा गया है, गुना को भाग में बदलकर माइनस को प्लस में बदलकर देखें तो तेरह आता है या नहीं। तो ठीक है, हम सभी देख लेते हैं। गुना को क्या करना है, जो यहाँ गुना है यहाँ भाग में बदलना है। तो गुना को हम क्या करते हैं, भाग में बदल देते हैं, और यहाँ क्या कहा गया है, माइनस को प्लस में बदल देते हैं। तो माइनस यहाँ पे है तो हम क्या करते हैं, माइनस को प्लस में बदल देते हैं। तो अब देखते हैं तेरह पूरता है या ना पूरता है। तो सबसे पहले हम काम क्या करेंगे, भाग का काम करेंगे। तो भाग का काम करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे अगर तीन से तीस में अगर भाग करते तो दस बार में कट जाएगा और ये प्लस यहाँ पे आ जाएगा, तो कितना हो गया, तेरह हो गया। बिल्कुल ये रूल क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है। तो हालांकि ये ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ था तो समय कम लगता, अगर यही ऑप्शन नंबर डी में दिया रहता और एक और से चेक करते तो समय ज्यादा लगता। तो ध्यान दीजिएगा आप सभी, ये सब भी ऑप्शन चेक कीजिएगा तो ये सब भी ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी ही इसका सही होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे पद उसी प्रकार से संबंधित है जिस प्रकार से दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। पढ़ लीजिए, अभी ही समय है क्योंकि रीजनिंग का थोड़ा सा वेटेज भी है और इसमें क्या होता है, ये स्कोरिंग टॉपिक होता है और इसमें अधिक से अधिक स्कोरिंग कर पाइएगा आप सभी। तो इसे आप सभी बेहतर से कवर कीजिए और प्रॉपर नोट्स बनाते चलिए आप सभी अलग अलग टाइप का, जिससे कि आपको एग्जाम पेपर में कंफ्यूजन ना हो। देखिए ग्यारह को क्या लिखा गया है, एक सौ उनहत्तर लिखा गया है, तो उसी प्रकार से हम सभी अठारह को क्या लिख सकते हैं। माइंड लगाइए, रीजनिंग का मतलब क्या होता है, लॉजिक। लॉजिक लगाइए, कितना आप सोच सकते हैं इसके बारे में। अगर 11 को एक सौ उनहत्तर लिखा जाता है तो उसी प्रकार से 18 को क्या लिखा जाएगा। तो सिंपल सा इजी क्वेश्चन है, मानिए हलवा है ये आपके लिए, सिर्फ क्वेश्चन को देखते ही आंसर आ जाना चाहिए था आपका। यहां देखिए क्या किया गया है, अगर 11 में अगर 11 में दो प्लस कीजिएगा तो 13 आ जाएगा, ठीक है, और 13 का स्क्वायर करके देखिए तो कितना आता है, एक सौ उनहत्तर आता है। क्लियर है। हालांकि इससे पहले भी आपको बताए होंगे और ये सारा कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन पे क्लियर करा दिया गया है, वहां पे टॉपिक वाइज सारा चीज दिया गया है। उसी प्रकार से हम क्या करेंगे, 18 में 2 को प्लस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा, और 20 का स्क्वायर करके देखते हैं तो कितना आ जाता है, 400। 400 ऑप्शन में कहाँ दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से आप लॉजिक लगा के सवाल को बना सकते थे। बस यही सोचना है, जो ये दिया हुआ था ये किसका स्क्वायर है, कभी स्क्वायर रहता है कभी नहीं भी रहता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। हो सकता है कभी मल्टीप्लाई रहे, कभी भाग भी दिया रहता है, कभी प्लस भी किया रहता है, तो ये थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। तो हम सभी जानते हैं एक सौ उनहत्तर तेरह का स्क्वायर होता है, तो जरूर है कि ग्यारह में दो प्लस किया होगा, तो उसी प्रकार से हम भी क्या किया, अठारह में दो प्लस कर दिए तो बीस आ गया, बीस का स्क्वायर कर दिए तो चार सौ आ गया। क्लियर है। आगे देखिए, आगे भी बिल्कुल आप इस सवाल को बना सकते हैं अगर इससे पहले वाला प्रैक्टिस सेट कवर किए होंगे तो। निम्नलिखित श्रृंखला में से अगले आने वाले अक्षर का चयन कीजिए। O R U X A है, अगला अक्षर कौन सा आएगा इसमें, कोशिश कीजिए बनाने का। मेहनत करने वाला का कभी भी हार नहीं होता फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी। मेहनत कीजिए आप सभी, सक्सेस आपको निश्चित मिलेगा। अगर मेहनत करवे नहीं कीजिएगा आप तो आपको सफलता मिलेगा आखिर कैसे। तो मेहनत कीजिए आप सभी, कोशिश कीजिए बनाने का, गलती होगा कोई दिक्कत नहीं है, फिर हम आपको बताने वाले हैं तो आप सही कर लीजिएगा।
तो आपको पता होगा अल्फाबेट सीरीज आपको बताए थे, अल्फाबेट का नंबर भी आपको याद करवाए थे, जैसे कि आपको बताए थे कि डी का स्थान चार होता है, टी का स्थान बीस होता है। इस प्रकार से अल्फाबेट सीरीज आपको याद करवाए थे, हमें उम्मीद है कि आपको याद होगा। तो सबसे पहले देख लीजिए, हम जाते हैं क्यू से आर की तरफ, ठीक है। तो यहां देखिएगा, हम लिख लेते हैं पहले, यहाँ पे क्यू है, आर है, यू है, एक्स है और ए है, ठीक है। क्यू नहीं है, ओ है, ध्यान रखिएगा। हम ओ से आर की तरफ आगे बढ़ते हैं तो देखिएगा, अगर ओ से आगे चलिएगा तो ओ के बाद क्या होता है, पी क्यू आर, यानी कि तीन प्लस किया गया है, ठीक है, यानी कि तीन आगे हैं, ओ से आर तीन आगे हैं। देख लीजिए गिनती करके, ओ के बाद क्या आता है, पी क्यू आर, क्लियर है। उसके बाद आगे हम भी देख लेते हैं, आर के बाद यू की तरफ चलते हैं तो आर के बाद क्या आता है, एस टी यू, यानी कि यहां पर भी तीन प्लस किया गया है। आगे देख लेते हैं, आगे क्या है, यू, यू के बाद क्या होता है, वी डब्ल्यू एक्स, यानी कि यहां पर भी तीन प्लस किया गया है। उसके बाद आगे देख लेते हैं, एक्स के बाद क्या होता है, वाई जेड ए, यानी कि यहां पर भी तीन प्लस किया गया है। तो आगे क्या हो जाएगा, आगे भी हम तीन प्लस करेंगे तो ए के बाद क्या आएगा, बी सी डी। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, अगर तीन प्लस करते हैं तो डी आ जाएगा यहाँ पे, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। तो इस प्रकार से सवाल को आप बना सकते थे, कहीं कोई दिक्कत नहीं था। तीन तीन प्लस किया गया है, यानी कि तीन तीन आगे स्थान बढ़ा था इसमें, तो उसी प्रकार से यहाँ हम भी तीन बढ़ चुके हैं, क्योंकि जेड के बाद रिपीट हो जाता है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी, तो फिर से ए ही आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बेजोड़ की पहचान कीजिए, इनमें से कौन सा बेजोड़ शब्द है। कोशिश कीजिए बनाने का, इनमें से कौन सा एक बेजोड़ शब्द है, यानी कि तीन किसी तरह से सम्मेल खा रहा है और एक इसमें बेजोड़ है, यानी कि तीन ऑप्शन ऐसा है जो एक ही रूल को फॉलो कर रहा है और जो चौथा अक्षर है वो सेम रूल को फॉलो नहीं कर रहा है, उसी को बेजोड़ कहा जाता है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आने वाला है, देख लीजिए कोशिश करके। अगर थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा तो सवाल को बना लीजिएगा आप सभी। थोड़ा सा पहला ऑप्शन को हम सभी चेक कर लेते हैं। पहला क्या है, के है। पहला देखिए क्या है, एल है, के है, जे है, आई है। तो हम सभी जानते हैं कि पहले आता है के, उसके बाद आता है एल, ठीक है, ठीक है। तो के के बाद क्या आता है, एल आता है, यानी कि यहां पर क्या कर दिया गया है, एक माइनस किया गया। उसी प्रकार से देखिए हम सभी जानते हैं कि आई के बाद जे आता है, तो यहां पर भी क्या कर दिया गया है, यहां पर भी एक माइनस कर दिया गया है, एक क्या कर दिया गया है, माइनस कर दिया गया है। तो हम भी यहाँ पे एक माइनस कर दिए हैं। उसके बाद देखिए ऑप्शन नंबर बी में देख लेते हैं, हम सभी जानते हैं कि वाई के बाद जेड आता है, तो यहाँ पर भी क्या किया गया है, एक माइनस किया गया है। देख लीजिए वाई जेड, यानी कि एक माइनस किया गया है। और उसी प्रकार से देख लीजिए डब्ल्यू के बाद एक्स आता है, तो यहाँ पर भी क्या किया गया है, एक माइनस किया गया है। उसी प्रकार से आगे भी चेक कर लेते हैं, सी के बाद क्या आता है, डी आता है, यहाँ पर भी एक माइनस किया गया है। देख लीजिए आप सभी, एक माइनस और ए के बाद क्या आता है, बी आता है, यहां पर भी एक माइनस कर दिया गया है। उसी प्रकार से ऑप्शन नंबर डी को हम सभी चेक कर लेते हैं। देखिए डी नंबर में क्या कहा जा रहा है, तो यहां देखिएगा तो ये बिल्कुल गलत है आपका। कैसे गलत है, तो यहां देखिए सब में माइनस किया गया था, हम सभी इसको और इसको पकड़ के गिनती कर रहे थे, उसी प्रकार से इसे और इसे पकड़ के अगर गिनती करते हैं तो आर के बाद क्या आता है, एस आता है। आर के बाद क्या आता है, एस आता है, जो कि क्यू दिया हुआ है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, क्यू के बाद आर आएगा, क्यू के बाद आर आएगा, यानी कि एक यहाँ प्लस कर दिया गया है। क्यू के बाद आर आएगा तो यानी कि यहाँ पर एक प्लस किया गया है। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पी के बाद क्या आना चाहिए था, पी के बाद क्यू आना चाहिए था, पर यहाँ एस दिया हुआ है, जो कि ये क्या है, ऑप्शन बिल्कुल गलत है, ध्यान रखिएगा आप सभी। यहाँ पर प्लस कर दिया गया, जो कि तीनों ऑप्शन में माइनस किया गया था, तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, थोड़ा सा लॉजिक लगाइएगा तो सवाल को बना लीजिएगा। क्लियर है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है इसमें, थोड़ा सा माइंड लगाइएगा तो क्लियर होते चल जाएगा आपका। बस इसमें सभी में माइनस किया गया, गिनती करना है इधर से, देख लीजिए इधर से मिलाना था आपको, इधर से मिलाना था इसको, इसको इधर से मिलाना था, देख लीजिए, जो कि हमको भी इधर से इसको गिनती करना था, इधर से इसको मिलाना था, जो कि ये फॉलो नहीं किया, तो इसलिए ये क्या है, बेजोड़ शब्द है। अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए इस क्वेश्चन का आप सभी आंसर कीजिएगा, बनाने का कोशिश कीजिए। कथन दिया हुआ है और निष्कर्ष नीचे आपको मिल जाएंगे। हालांकि ये सवाल आपको पहले प्रैक्टिस सेट में बताए थे, कोशिश कीजिए बनाने का। कुछ गुड़िया फूल है और कोई पेड़ गुड़िया नहीं है। तो सबसे पहले इसका डायग्राम आप सभी तैयार कीजिए। डायग्राम किस प्रकार से बनेगा, कुछ, सभी और कोई नहीं। तो आपको बताए थे हम कि सभी का केस, कुछ का केस और कोई नहीं, कोई नहीं का केस अगर अंदर से बाहर की तरफ आए, जैसे सभी ए बी है, ठीक है, अगर अंदर से बाहर की तरफ आए तो इसमें सभी का केस सही होता है, कुछ का केस भी सही होता है और कोई नहीं का केस गलत होता है। और वही अगर बाहर से अंदर की ओर जाए तो इसमें क्या होता है, सभी का केस गलत हो जाता है, कुछ का केस सही होता है और कोई का केस क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी। अगर ये फाउंडेशन आपको याद है तो आप बिल्कुल सवाल को बना लीजिएगा, कहीं कंफ्यूजन आपको नहीं होगा। क्लियर है? अब देखते हैं, हम सवाल की तरफ चलते हैं। सवाल क्या कहना चाह रहा है, क्या बोला गया, क्या बोला गया, कुछ गुड़िया फूल है। तो सबसे पहले गुड़िया को लिख लेते हैं, ठीक है, इस प्रकार से इसका डायग्राम बनेगा। कुछ का बात किया तो कुछ इस तरह से होगा, फूल है, ठीक है, हम फूल लिख लेते हैं। अब देखिए क्या बोला गया है, कोई पेड़ गुड़िया नहीं है, कोई भी पेड़ क्या है, गुड़िया नहीं है, ठीक है। तो हम इसका डायग्राम इस प्रकार से बना सकते हैं कि कोई भी पेड़ जो है फ्रेंड वो क्या है, गुड़िया नहीं है। तो पेड़ और गुड़िया के बीच कोई संबंध नहीं है, पर यह कहीं नहीं कहा गया है कि फूल और पेड़ के बीच कोई संबंध नहीं है। ध्यान रखिएगा आप सभी, सिर्फ ये कहा गया है कि पेड़ और गुड़िया के बीच कोई संबंध नहीं है, ध्यान रखिएगा। और ये कहीं नहीं कहा गया है कि फूल और पेड़ के बीच कोई संबंध नहीं है। तो इस प्रकार के केस में क्या होता है, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, आगे आपको देखने के लिए मिल जाएगा, तो ध्यान दीजिएगा आप सभी। अब देखिए निष्कर्ष की ओर चलते हैं। निष्कर्ष क्या कहना चाहता है, कोई गुड़िया पेड़ नहीं है, तो हम सभी जानते हैं यहाँ साफ बोला गया है कि कोई गुड़िया पेड़ नहीं है, तो हम सभी यहाँ देख लीजिए, हम सभी जानते हैं कि कोई गुड़िया पेड़ नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। समझने का कोशिश कीजिएगा आप सभी। साफ यहाँ कहा दिया गया था कि कोई पेड़ गुड़िया नहीं है, ठीक है, तो यहाँ भी निष्कर्ष में कहा गया है कि कोई गुड़िया पेड़ नहीं है, तो देख लीजिए गुड़िया और पेड़ के बीच में कोई संबंध है, बिल्कुल नहीं है, तो ये सही हो जाएगा। अगर यही कहता कि कुछ गुड़िया पेड़ है तब क्या हो जाता, गलत हो जाता, ध्यान रखिएगा आप सभी। अब निष्कर्ष दो को देख लेते हैं। कुछ फूल पेड़ हैं, तो देखिए कुछ फूल यहाँ है और पेड़ यहाँ है, तो इसके बीच में संबंध हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, क्योंकि इसके बारे में कथन में चर्चा नहीं किया गया है। तो इस प्रकार का केस हमेशा क्या होता है, गलत होता है। जहां संभावना की बात आ जाए वहां क्या हो जाता है, निष्कर्ष वो गलत हो जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो संभावना वाला हमेशा निष्कर्ष गलत होता है, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो याद रखिएगा निष्कर्ष नंबर दो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, और एक नंबर निष्कर्ष सही हो जाएगा। समझने का कोशिश कीजिएगा, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है। Option number B right answer रहेगा। इसी प्रकार से ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। क्लियर है?
तो आज का सेशन का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। तो पहला क्वेश्चन क्या है? तो पहला क्वेश्चन कहता है कि वह सबसे छोटा संख्या कौन सा है जो फाइव, एट तथा पंद्रह का एक गुना हो। क्या तो यहाँ पे क्या बोला है? तो फाइव, एट और फिफ्टीन का, तो इनका क्या कीजिए, एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम निकालने का शॉर्ट ट्रिक्स है कि सबसे छोटी संख्या कौन है जो बड़ी संख्या को काट दे। तो ये सबसे छोटी संख्या देख रहे हैं फाइव को क्या कर रहा है, फिफ्टीन को काट रहा है, तो इसको क्या कर रहा है, खत्म कर दीजिए। अब आपके पास क्या बचा, एट और फिफ्टीन बचा, और एट और फिफ्टीन को गुना कर दीजिए, कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो आपका राइट आंसर होता है option number D is a right answer. उम्मीद होगा कि ये क्वेश्चन आप बहुत बेहतर से समझ चुके होंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है किसी धन पर एक ग्यारह परसेंट की दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज रुपए कितना है, इतना ब्याज आता है, तो साधारण ब्याज कितना होगा। कोई एक धन राशि है जो उस कितना परसेंट के रेट से दे रहा है, ग्यारह परसेंट के रेट से कितना वर्ष, दो वर्ष में उसको चक्रवृद्धि ब्याज कितना आता है, छियालीस बयालीस आता है।
ठीक है, तो हम इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बना सकते हैं। मानते हैं माना कि मूलधन कितना दे दिया है, मान लेते हैं हंड्रेड रुपीज़ है। ठीक है, तो हंड्रेड रुपीज़ बन रहा है, है तो एक साल का इंटरेस्ट कितना आ जाएगा, एक सौ का ग्यारह परसेंट की दर से निकालेंगे तो कितना आएगा इंटरेस्ट, ग्यारह रुपये आएगा। उसी तरह सेकेंड ईयर का अगर देखा जाए तो, तो यहाँ पे चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है कि इंटरेस्ट का इंटरेस्ट लगता है, तो दूसरे साल में तो ये ग्यारह रुपया लग रहेगा ही है, प्लस ग्यारह रुपये का भी इंटरेस्ट होगा। तो ग्यारह रुपये का इंटरेस्ट क्या होगा, ग्यारह ग्यारह का ग्यारह परसेंट निकालना होगा, ग्यारह का ग्यारह परसेंट, यही ना। तो ये दोनों को गुना करेंगे तो वन हंड्रेड ट्वेंटी वन होगा, हंड्रेड से गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, वन पॉइंट टू वन होगा। ग्यारह रुपये का इंटरेस्ट कितना होगा, वन पॉइंट टू वन। और सबको जोड़ दीजिए, ग्यारह दूनी कितना हो जाएगा बाईस, और प्लस एक ये हो गया तो कितना हो जाएगा बाईस एक तेईस हो जाएगा, तेईस पॉइंट ट्वेंटी वन आएगा इंटरेस्ट। ये आपका क्या हो गया, सी आई निकल गया, निकला कि नहीं। अब आपसे कह रहा है कि साधारण ब्याज निकालना है, सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। तो सिंपल इंटरेस्ट निकालने से पहले आप मुझे ये तो कितना कितना इंटरेस्ट आया है चक्रवृद्धि ब्याज, तो छियालीस छियालीस बयालीस आया है। और दो साल का इंटरेस्ट कितना आया, तेईस पॉइंट ट्वेंटी वन। इसको कर दीजिए हंड्रेड से गुना, ये डेसिमल उड़ेगा तो ऊपर हंड्रेड हो जाएगा, होगा कि नहीं, और ये कट जाएगा, कितने बार में कटेगा तो दो बार में कट जाएगा, और गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू फोर फोर जीरो हो जाएगा, होगा। ये आपका क्या आया, आपका मूलधन निकला, मूलधन निकल गया। अब मूलधन निकलने के बाद आपको निकालना क्या है, साधारण ब्याज। तो आपको सिंपल इंटरेस्ट निकालने के लिए आपको पता है क्या होता है, मूलधन गुना दर और गुना क्या होता है, समय होता है, होता है कि नहीं, अपॉन वन हंड्रेड होता है, बिल्कुल होता है। अब इसको क्या करेंगे, मूलधन कितना आया आपका बीस हजार आया, तो बीस हजार गुना दर कितना है, तो आपका समय कितना है, दर कितना है, तो दर आपका ग्यारह परसेंट की रेट से है और समय कितना है, दो वर्ष है, और हंड्रेड जीरो जीरो खत्म हो जाएगा। और सबको गुना करने के बाद कितना आ गया, ग्यारह दूनी बाईस सौ और दो कितना हो गया, बाईस दूनी चौवालीस सौ, तो आपका कितना हो जाएगा, चौवालीस सौ हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर होता है option number A is a right answer. उम्मीद होगा उम्मीद होगा कि ये क्वेश्चन आप समझ चुके होंगे।
है करा ए किसी कार्य को कितने दिन में करता है? अठारह दिनों में, बी किसी कार्य को चौबीस दिनों में और सी छत्तीस दिनों में समाप्त कर सकते हैं। यदि ए, बी और सी एकांतर दिनों में, एकांतर दिन में क्या हुआ, एक दिन छोड़ के एक दिन अल्टरनेट काम करने जाता है, कार्य करते हैं, तो कार्य करते हैं तो कार्य कितने दिनों में समाप्त हो सकता जाएगा, ये चीज को देखना है। तो आपको क्या कर रहा है, ए है, ए कितने दिन में काम करता है, अठारह दिन में, और बी कितना दिन में, ट्वेंटी फोर, और सी कितना दिन में, थर्टी सिक्स डे। ठीक है, इस तरह का काम करता है। अब क्या कीजिए, आप तीनों का एलसीएम निकाल लीजिए। ठीक है, तीनों का एलसीएम निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू हो जाएगा। तीनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, सेवेंटी टू हो जाएगा। तो ये सेवेंटी टू क्या आया, आप टोटल आपका वर्क आया। इसको भाग दीजिए, कितना करेगा, चार काम करेगा, और बी कितना काम करेगा, ये आपका काम करेगा तीन, और आपका सी कितना करेगा, ये आपका काम करेगा दो। ठीक है, ये आपका चार काम करेगा, बी एक दिन में कितना काम करेगा, तीन काम करेगा, और सी कितना करेगा, दो काम करेगा एक दिन में। तो टोटल आप ये चीज़ देखेंगे कि टोटल एक दिन में कितना काम हो जाता है, तो टोटल एक दिन में काम हो जाता है चार तीन सात, सात दो नौ काम होता है एक दिन में। अब ये क्या कीजिए, नौ को इसमें क्या कीजिए, भाग दीजिए। टोटल वर्क कितना हो गया, बहत्तर वर्क है। जब तीनों मिल के एक दिन में काम कितना करता है, नौ काम करता है, इसको भाग दे देंगे तो कितना बार में हो जाएगा, आठ। तो आठ दिन लगेगा इसको काम करने में, तीनों मिल के काम करेगा तो कितना लगेगा, आठ दिन लगेगा। लेकिन ये चीज़ समझना है, वह क्या करता है, एकांतर काम करता है, एक दिन छोड़ छोड़ के काम करता है। अगर आज एक काम करेगा तो बी और सी नहीं करेगा, और बी करेगा तो ये सी नहीं करेगा, माना छोड़ छोड़ के काम कर रहा है। जब छोड़ छोड़ के काम कर रहा है तो उसको तीन से गुना कर दीजिए, तो कितना होगा, चौबीस दिन में यह काम कंप्लीट करेगा। तो आपका राइट आंसर होता है option number D is a right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है दो बसें एक ही समय पर दो बस स्टैंड से एक दूसरे की तरफ से 40 किलोमीटर प्रति घंटा और 50 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलती है। जब वह मिलती है, एक बस दूसरी बस से 160 किलोमीटर अधिक चल चुकी है, तो दोनों बस स्टैंड के बीच की दूरी क्या होगा। आप देखिए, एक एक स्टेशन है, एक स्टैंड है ए और बी, ठीक है। तो आप ये चीज़ देखेंगे कि जब यहाँ ए स्टैंड से बस जाती है तो यह तय करती है 40 किलोमीटर पर घंटा की स्पीड से है, और जब बी इधर से जो दूसरा स्टैंड से आती है तो ये 50 किलोमीटर पर घंटा की चाल से चलती है, ठीक है। और एक समय तो दोनों की स्पीड से कितनी है, तो आप ये चीज़ देखेंगे तो कितना है, तो 10 किलोमीटर ये अधिक चलती है पर घंटा, इसकी स्पीड ज़्यादा है। कितना घंटा ज़्यादा चलता है, तो 10 घंटा 10 किलोमीटर पर घंटा की स्पीड से इसकी ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पे दूसरी बस कितना जा रहा है, एक सौ, एक सौ साठ किलोमीटर अधिक चलती है, तो 10 है था 10, तो इसका समय यहाँ से निकाल लेंगे तो टी इक्वल टू कितना हो जाएगा, एक सौ साठ बटे दस कर दीजिए, तो 10 किलोमीटर पर घंटा अधिक चलती है, 10 से भाग दे देंगे तो जीरो जीरो खत्म हो जाएगा। तो मतलब समय कितना लगा, 16 घंटे में वो चलती आई। कितना देर में, 16 घंटे में आई। अब यहाँ पे करेंगे क्या, 50 किलोमीटर चल रहा था, अगर स्पीड से जा रहा होगा तो ये 16 घंटा बस चली। कितने घंटा बस चली, 16 घंटा के चली, तो 16 गुना हो जाएगा, तो 50 और 16 गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, 800 किलोमीटर ये चलेगी ये वाला बस। और इसे भी अगर हम करेंगे तो 16 गुना 16 करेंगे तो कितना हो जाएगा, 640 किलोमीटर पर घंटा चलता है। ठीक है, तो ये कितना चला, 640 किलोमीटर चला, और ये कितना चला, 840 किलोमीटर चला चला। तो आपसे बोल रहा है दोनों बस स्टैंड के बीच की दूरी क्या है, यहाँ की जो यहाँ से यहाँ तक जो आई, यहाँ से यहाँ तक, इस बस का बीच की दूरी कितना होगा। तो ये दूरी और ये दूरी को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, ये दोनों को जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा, 640 और प्लस 800, तो कितना हो जाएगा, 1440 हो जाएगा। ठीक है, किलोमीटर। टोटल डिस्टेंस कितना है, 1440 किलोमीटर है। तो राइट आंसर होता है option number D is a right answer. उम्मीद होगा कि ये क्वेश्चन आप बहुत बेहतर से समझ चुके होंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है चीनी के दाम में 12 परसेंट घटने पर एक व्यक्ति रुपए 840 में 3 किलो और चीनी अधिक खरीद सकते हैं। 840 में कितना अधिक खरीद सकते हैं, ठीक है। तो चीनी की नई कीमत प्रति किलो कितनी है, तो 840 रुपये में वह जो भी हो चीनी की प्राइस उतना खरीद सकता था। ठीक है, खरीद सक जो भी है प्राइस का पता नहीं। और ये कितना घटने पर, अगर इसको इतना घटने 840 पे, और ये तो चीनी जो आएगा, जो पहले 840 में चीनी परचेज करता था, उसके बाद जितना अभी परचेज किया उसके बाद भी ये 3 किलो के जी और वह क्या कर रहा है, 840 रुपये में चीनी परचेज कर पाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कितना घटा था, तो 12.5%, तो 12.5% को आप ये लिख सकते हैं पच्चीस बटे टू परसेंट लिख सकते हैं ना। तो पच्चीस बटे टू परसेंट को आप इसे लिख सकते हैं वन अपॉन एट। तो कैसे, तो इस तरह के इसको तोड़ सकते हैं, पच्चीस अप परसेंटेज हटेगा तो नीचे हंड्रेड हो जाएगा, तो पच्चीस अपॉन कितना हो जाएगा टू हंड्रेड, एक पच्चीस अट्ठे दो सौ, तो वन अपॉन एट हो जाएगा। तो इसी तरह यहाँ पे किए हैं वन अपॉन एट हो जाएगा। ये चीज़ क्लियर हुई आपको, क्लियर होगी। तो ये चीज़ें थोड़ा सा देखना है। तो पहले क्या था, आठ सौ चालीस रुपये था, जिसमें कुछ चीनी वो परचेज कर, करता था, बट अभी जब पच्चीस पॉइंट ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट घट गया तो वह क्या आठ सौ चालीस रुपये में पहले जितना चीनी खरीद के लाता था उससे तीन के जी अधिक खरीद पाता है। ठीक है, तो आप इसे इस तरह लिख सकते हैं पच्चीस अपॉन टू, अब इसका प्रतिशत निकाल लिया जाए तो वन अपॉन एट हो जाएगा। वन अपॉन एट हुआ कि नहीं, तो आप यह कीजिए आठ सौ चालीस का एक बटे आठ निकाल लीजिए, तो कितना हो जाएगा, एक कट जाएगा तो कटेगा कितना हो जाएगा वन हंड्रेड फाइव हो जाएगा। अब ये चीज़ देखेंगे कि वन हंड्रेड फाइव रुपीज़ में आप कितना चीनी खरीद पा रहा है, तो तीन के जी। ठीक है, तो वन हंड्रेड फाइव में तीन के जी चीनी खरीद पा रहा है, तो एक रुपये एक के जी का दाम कितना हो जाएगा, कट जाएगा। देखिए तो कटेगा, एक कट जाएगा कितने बार में, तो पैंतीस बार में कट कट जाएगा। कितने बार में कटेगा, पैंतीस बार में कट जाएगा। तो मतलब एक के जी का उसका दाम कितना हो जाएगा, पैंतीस रुपये हो जाएगा। नई कीमत कितना हो जाएगा, पैंतीस रुपये। तो आप इसे इजी तरीके से ऐसे भी बना सकते हैं कि तीन के जी तीन के जी का कितना आठ सौ चालीस थी होना था, आठ सौ चालीस रुपये में अधिक और खरीद पा रहा था, तो कितना रेट कटने पर, तो वन अपॉन एट कर देते हैं। ठीक है, क्योंकि बारह पॉइंट फाइव का रेट निकालें तो वन अपॉन एट माना इतना घटने के बाद तीन के जी चीनी अधिक खरीद पा रहा है। अब ये कट जाएगा कितने बार में, वन हंड्रेड फाइव बार में कटा। तो अब ये चीज़ देखेंगे कटा कितना, तीन के जी कि कितना हुआ वन हंड्रेड फाइव, ये कट जाएगा पैंतीस बार में, तो आपका कितना आ गया थर्टी फाइव आ जाएगा। तो आपका राइट आंसर होता है option number B is a right answer. आप आप एग्जाम हॉल में इस तरह से बनाइएगा ताकि जल्दी सोल्व हो सके। ये आपको समझाने के लिए हम इसे लॉन्ग प्रोसेस में ले गए। ठीक है, उम्मीद होगा कि ये आपकी क्लियर हो गया होगा ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है एक व्यापारी एक वस्तु को यदि 105 में बेचता है तो उसे 9% की हानि होती है, 30% लाभ कमाने के लिए वस्तु की किस मूल्य पर बेचना होगा, ये क्वेश्चन कहा गया है। तो आप ये चीज़ देखेंगे कि एक व्यापारी एक वस्तु को कितना में यदि 105 रुपये में बेचता है तो उसे नौ परसेंट की क्या होती है, हानि हो जाती है। तो ये चीज़ देखिएगा आप कि एक सौ पाँच रुपये में ये बेचता है तो नौ परसेंट का हानि होता है, तो वो बेचा होगा कितना परसेंट में, तो अपने आप किसी भी वस्तु का प्राइस कितना हंड्रेड परसेंट होता है, तो हंड्रेड परसेंट में नौ परसेंट हानि हो जाता है, तो बेचा कितना होगा, नाइन्टी वन परसेंट में बेचा होगा, बेचा होगा कि नहीं। तो एक सौ पाँच, तो एक सौ पाँच बटे कितना कर दीजिए, तो नाइन्टी वन कर दीजिए, ठीक है। और ये क्या कीजिए, हंड्रेड से गुना कर दीजिए, ठीक है। अब ये तो यहाँ से सोल्व हो जाएगा। उसके बाद इसमें क्या बोला कि तीस परसेंट और लाभ होने पर, तीस परसेंट लाभ कमाने के लिए वस्तु की किस मूल्य पर बेचना होगा, तो यहीं पे आप क्या कर दीजिए, गुना कर दीजिए, तो तीस परसेंट लाभ होता है तो एक सौ तीस का एक सौ तीस बटे एक सौ कर दीजिए, एक सौ एक सौ खत्म हो जाएगा, कटेगा कि नहीं, ये भी आपका कट जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे और तेरह ढंग तीस से हो जाएगा। और देखिए ये कट जाएगा पंद्रह सत्ते पचहत्तर से, तो पंद्रह गुना पंद्रह गुना दस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ हो जाएगा, ठीक है। तो आपका राइट आंसर होता है option number A is a right answer. उम्मीद होगा कि उसी तरह अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अंतर कितना दिया है, 221 है। यदि लाभ 17% है तो विक्रय मूल्य ज्ञात करें। यहाँ ये चीज़ समझना है कि क्या कह रहा है कि क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य का अंतर इतना दिया है, तो ये भी एक प्रकार का क्या है, आपका लाभ ही है, एक प्रकार की क्या है, ये लाभ है। एक क्या सत्रह परसेंट क्या हुआ है, क्या हुआ है, सत्रह परसेंट लाभ हुआ है। तो आप इसे इस तरह कर सकते हैं। तो विक्रय मूल्य निकालना है, कॉस्ट प्राइस निकालना है, तो कॉस्ट प्राइस निकाल क्या करेंगे, तो दो सौ दो सौ इक्कीस का क्या कीजिए, ये दो सौ इक्कीस में सत्रह से भाग दीजिए, क्योंकि ये भी आपका लाभ ही है, ये भी लाभ है। क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य में अंतर इतना, कोई भी क्रय मूल्य का क्या प्राइस है ये तो पता नहीं, विक्रय मूल्य में क्या था, दोनों को जब अंतर किया तो इतना रुपया लाभ हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कीजिए, दो सौ इक्कीस बट्टे सत्रह आप पुनः कर दीजिए हंड्रेड से, ठीक है। अब ये कट जाएगा, कितना बार में कटेगा, तो तेरह बार में कट जाएगा। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, तेरह गुना हंड्रेड करेंगे तो तेरह सौ हो जाएगा, होगा कि नहीं। और ये जो ये भी आपका लाभ हुआ है, कितना का लाभ हुआ है, दो सौ इक्कीस, तो तेरह सौ प्लस दो सौ इक्कीस का इसमें जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा, पंद्रह इक्कीस हो जाएगा। राइट आंसर होता है option number B is a right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अंठावन सौ की राशि पर छः परसेंट वार्षिक दर पर चार वर्ष में कितना सा, कितना साधारण ब्याज होगा। तो सिंपल इंटरेस्ट निकालना है, तो सिंपल इंटरेस्ट निकालने के लिए क्या होता है, पी आर टी अपॉन कितना होता है, हंड्रेड। तो पी क्या है, मूलधन है, आर क्या है, रेट है, टी क्या है, समय है। तो पी क्या मूलधन कितना दिया है, मूलधन कितना दिया है तो अंठावन सौ गुना रेट कितना है सिक्स है और समय कितना है फोर। अब बट्टे क्या हो जाएगा एक सौ, जीरो जीरो खत्म हो जाएगा। इसको इसको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड फोर्टी एट आएगा और फिर इसको गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा three hundred forty eight into four करने वाले हैं तो कितना हो जाएगा तेरह बिरानवे हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर होता है option number B is a right answer. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यदि दो संख्याओं का योग कितना है ट्वेंटी फोर है और उनके बीच का भाग कितना है सेवन रेशियो फाइव है, तो दूसरी संख्या ज्ञात करना है। तो क्या दिया गया देखिए, तो सेवन क्या दिया है सेवन रेशियो फाइव दिया गया है और योग कितना दे दिया है, इसका योग दिया गया है ट्वेंटी फोर दे दिया गया है। अब ये दोनों को जोड़िए तो कितना होगा सात पाँच कितना होगा बारह हो जाएगा। सात पाँच कितना हुआ बारह। ये बारह को क्या कीजिए इससे योग से डिवाइड कर दीजिए, कितना हो गया ट्वेंटी, बारह दूनी चौबीस, तो कितना आया दो आया। अब क्या कहा तो दूसरी संख्या ज्ञात की, दूसरी संख्या क्या है फाइव है, तो फाइव का गुना कर दीजिए दो, कितना हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन। तो आपका राइट आंसर होता है option number C is a right answer. उम्मीद होगा कि ये क्वेश्चन आप काफ़ी शानदार से समझ चुके होंगे। तो आज का सेशन मैं यहीं पे कंप्लीट करते हैं, मिल, मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में बहुत जल्द। तो जय हिंद, जय दोस्तों।